व्यापमं घोटाले में डॉक्टर जगदीश सागर मुख्य आरोपी और रैकेट का सरगना है। जिन छात्रों से वह पास कराने की डील करता था, उन्हें इंदौर के मेघदूत गार्डन में नकल करने की ट्रेनिंग भी देता था। सागर के सभी सौदे दस्तावेज में दर्ज हैं, जो उसने खुद लिखे हैं। यह बात सागर की ईडी कोर्ट में लगी जमानत याचिका के निरस्त होने संबंधी आदेश में लिखी गई है। गौरतलब है कि ईडी के विशेष लोक अभियोजक प्रसन्ना प्रसाद ने तर्क दिए हैं कि इन दस्तावेज में छात्रों के शहर राशि जैसी बातों का जिक्र है। यह राशि 2012-13 की पीएमटी परीक्षाओं के लिए प्राप्त की गई थी। कोर्ट को बताया गया कि सागर ने एक अनुसूचित जनजाति के दिव्यांग छात्र से पीएमटी 2012 में प्रवेश कराने के लिए 5 लाख रुपए की डील की और 1 लाख रुपए लिए। इसके लिए छात्र के पिता ने खेत की जमीन भी गिरवी रख दी थी, लेकिन किसी कारण से छात्र परीक्षा पास नहीं कर पाया। फिर सागर ने उसे 2013 की परीक्षा में पास कराने का भी सौदा किया और पास भी कराया। दरअसल कोर्ट में कहा गया कि सागर ने प्लॉट, कार जैसी संपत्तियां खरीदने में डेढ़ करोड़ से अधिक रुपए खर्च किए हैं। इनसे इंदौर, ग्वालियर और भिंड जिले में संपत्तियां खरीदी गई है।